देखिए, Bihar में उद्योगों की अब बहार आने वाली है। दरअसल ज्ञान भवन में आयोजित दो दिवसीय investorsummit का आज दूसरा दिन है। पहले दिन करीब 12,000 करोड़ रुपए का एमओयू सरकार और कंपनियों के बीच हुआ।
रेडी है आप फूड प्रोसेसिंग पर वो हम लोग बस अब से को ये इसमें चिन्ह दिया जा रहा है।
सरकार ने सभी ग्लोबल के साथ 274 करोड़ का एमओयू साइन किया।
Bihar वर्सेस की माटी अपना रोजगार औद्योगिक उड़ान के लिए काम हो रहा है।
वहीं कोमल प्राइवेट लिमिटेड के साथ 105 करोड़ का, वहीं फूड प्रोसेसिंग यूनिट में कुल 800 करोड़ रुपए के निवेश पर हस्ताक्षर किए गए।
हम सभी गौरवान्वित हो रहे हैं में इन्वेस्ट करें। कम टू Bihar इन्वेस्ट ये प्रतीक चिन्ह देकर उनका अभी ये ऐतिहासिक कार्यक्रम दो दिवसीय आयोजन Bihar रेणु के नीचे एग्जीबिशन लगा है।
बता दें, investorsummit में देश और विदेश की बड़ी कंपनियां शामिल हुई हैं। 16 देशों के प्रतिनिधि भी इस समिट में शामिल हुए हैं।
प्लीज विजिट the हो जाए वहाँ बस रेडी है आप फूड प्रोसेसिंग पर वो हम लोग बस अब से को ये इसमें चिन्ह दिया जा रहा है।
सरकार की तरफ से निवेशकों को गारंटी दी गई है। गारंटी सुरक्षा, सुविधा और हर संभव मदद करने का है। वहीं मंत्रियों ने उद्योगपतियों को भरोसा दिया कि आप Bihar में इन्वेस्ट कीजिए, सरकार आपके साथ हर कदम पर खड़ी है।
Bihar वर्सेस की माटी अपना रोजगार औद्योगिक उड़ान के लिए काम हो रहा है। हम सभी गौरवान्वित हो रहे हैं में इन्वेस्ट करें।
समिट का गुरुवार का दूसरा दिन है। उम्मीद की जा रही है कि हजारों करोड़ रुपए के निवेश पर आज भी हस्ताक्षर किए जाएंगे।
कम टू Bihar इन्वेस्ट ये प्रतीक चिन्ह देकर उनका ये ऐतिहासिक कार्यक्रम।
देश विदेश से आए हुए हमारे सारे अतिथिगण, Bihar के उस बनावट को बनाने के लिए जो Bihar का जो पुराना इतिहास रहा है उसको फिर से रीएस्टैब्लिश करने के लिए, क्योंकि मेरा मानना है इस तरह का इन्वेस्टर्स मीट साल में एक बार जरूर होना चाहिए ताकि आप लोग का दर्शन हो सके, आप लोग Bihar को आवे, Bihar के चीजों को समझे, Bihar के मिट्टी से प्यार करें।
इस टाइप के प्रोग्राम करने से मुझे डेफिनेटली लगता है लोगों का जो एक परसेप्शन Bihar को लेके है वो ज़रूर चेंज होगा। आ, मैं नहीं जानता हूँ कि आप लोग कहाँ गए हैं आने के बाद, लेकिन if you go to rural part of Bihar, hardly any village is left जो कि रोड से कनेक्टेड नहीं है। जो अभी दिखा रहे थे 130% आ, जो कनेक्टिविटी जितना उसका पोटेंशियल था उससे ज़्यादा कनेक्टिविटी हो गया।
सात सौ बहत्तर सौ मेगावाट तक इस बार गए हम लोग, सात हजार दो सौ मेगावाट, और आगे भी इसकी क्षमता का विस्तार करने जा रहे हैं हम लोग, करेंगे। पा-, पावर की भी कोई कमी नहीं है और मैन पावर तो ही है, कोई बात ही नहीं। तो इसीलिए उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। आइए, आप सब आमंत्रित हैं, आइए हमारे यहाँ अधिक से अधिक इन्वेस्ट कीजिए और अधिक से अधिक आपको सहायता सरकार की ओर से मिलेगी।
के बीच करार हुए हैं पहले दिन और करीब 12,000 करोड़ रुपए के निवेश के एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। सरकार ने सभी कंपनियों को हर संभव मदद करने का भरोसा दिया है, चाहे वो बिजली हो, पानी हो, सड़क हो, चाहे कानूनी रूप से सुरक्षा मुहैया करवाना हो। अब हर एक पहलुओं पर नजर डाला गया और हर एक बिंदुओं पर मदद करने का सभी उद्योगपतियों को भरोसा दिया गया है। तो देखिए, कई सेक्टर की कंपनियों ने Bihar में उद्योग की संभावनाओं को देखते हुए, लेबर की संभावनाओं को देखते हुए, कर्मचारियों की संभावनाओं को देखते हुए निवेश करने का प्रस्ताव रखा। और आपको बता दें कि सरकार और कंपनियों के बीच कई एमओयू भी हस्ताक्षर किए गए हैं और आज दूसरा दिन है, आज भी हजारों करोड़ रुपए निवेश होने की बात कही जा रही है। हालांकि आपको बता दें कि तमाम Bihar सरकार के कल मंत्री मौजूद थे और उन्होंने अपने अपने तरीके से अपने अपने क्षेत्रों की बात की और उन्होंने कहा कि Bihar में अभी अधिक संभावनाएं हैं, चाहे बिजली की हो, जमीन के लिए को लेकर हो, पानी को लेकर हो, सुरक्षा को लेकर हो, हर संभव सरकार इन कंपनियों को मदद करेगी, वो Bihar में आए। Bihar का जो विकास है वो लगातार हो रहा है और उस दृष्टिकोण से यहाँ पे अधिक संभावनाएं हैं उद्योग लगाने के को देखें तो। तो देखिए, पहले दिन 12,000 करोड़ रुपए का निवेश किया गया है और आपको बता दें कि आईटी सेक्टर को छोड़कर 3920 करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। तो देखिए, कई सेक्टर की कंपनियों ने Bihar में अब कंपनी लगाने को लेकर दिलचस्पी दिखाई और इसको लेकर एमओयू साइन किया गया है। तो पटना से बड़ी खबर और आज भी इस खबर पर नजर बनी रहेगी हमारी, क्योंकि लगातार जो है Bihar को बदलने के दृष्टिकोण से सरकार काम कर रही है और इसी के तहत दो दिवसीय investorsummit का आयोजन किया गया। और पटना से हमारे सहयोगी गौतम लाइव, लाइव जुड़ गए हैं। गौतम, Bihar सरकार कहे तो एक तरफ, एक तरफ रोजगार दे, देने का काम कर रही है, शिक्षक भर्ती निकालकर, दूसरे तरफ उद्योग लगाने के दृष्टिकोण से दो दिवसीय समिट का आयोजन किया और जिसमें आ, कल भी 12,000 करोड़ रुपए के एमओयू साइन किए गए और आज भी हजारों करोड़ आ, का साइन होने के आसार हैं। क्या Bihar को बदलने के दृष्टिकोण से या Bihar में अब आने वाले दिनों में उद्योग लगाने के दृष्टिकोण से यह कार्यक्रम आयोजन किया गया, कल क्या कुछ हुआ गौतम?
देखिए, बदलता Bihar की तस्वीर जो है ये बयां कर रही है ये समिट। Bihar में किस तरह से जो है उद्योग और उद्योगपति अपने निवेश को जो है यहाँ पर लगाना चाहते हैं और बदलता Bihar कैसा है, क्योंकि देखिए Bihar की बातें होती थी, बाढ़ हो या जो गरीबी की स्थिति हो या जो अपराध की जो बात होती थी, इन्वेस्टर यहाँ पे नहीं आते थे, मगर अब Bihar बदल रहा है। दो दिनों के इस समिट में ये पता चल रहा है कि देश के ही नहीं इंटरनेशनल कंपनीज भी जो है यहाँ पर आके Bihar में जो है अपना उद्योग लगाना चाह रही है या यहाँ से जुड़ रही है। देखिए Bihar के भी जो लोग, Bihar का जो है वो शान बढ़ाने में पीछे नहीं है। Bihar के भी लोग यानी जो दूसरे राज्यों में चले गए हैं या दूसरे जो है कंपनियों में यानी इंटरनेशनल कंपनी में जो जा सकते थे वो Bihar में आके खुद अपने बिहार के लोगों को रोजगार से जोड़ने का जो है वो काम करे। एक जीता जाता उदाहरण हमारे साथ मुजफ्फरपुर के सुरेश एंड सन्स कंपनी के जो है संस्थापक है। सर, जो आपकी जो सोच है, Bihar सरकार जो कर रही हो तो कर ही रही है, मगर आप लोग का एक बड़ा सहयोग है जो Bihar को आगे ले जा सकते हैं और उसकी जो छवि है सुधार सकता है। आप जो मुजफ्फरपुर में जो IT के क्षेत्र में जो काम कर रहे हैं, कैसे सोच वो हुआ?
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। कोरोना के टाइम में हम लोग बाहर थे तो बहुत सारे इंडियंस लोग के रिश्तेदार सगे संबंधी गुजर गए, उन्हें काफ़ी अफसोस हुआ और उसमें हमारे Bihar के बहुत लोग थे जिन्होंने बताया कि हम तो भाई घर नहीं जा पाए। तो फिर हम लोग वापस आए और हमने अपना मन बनाया कि नहीं, हम लोग जो करेंगे Bihar में ही करेंगे। कि
नहीं, मैं एक चीज और भी जानना चाहूँ अपने दर्शकों को, मैं आपके माध्यम से जानना चाहूँगा, आप किस सेक्टर में काम कर रहे हैं और क्या कुछ अब Bihar में अपना
हम लोग वीएलएसआई में सेमीकंडक्टर में काम कर रहे हैं। पूरे देश में होड़ लगी हुई है सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री की। हम लोग पिछले तीन साल से मुजफ्फरपुर में दिसंबर 2020 से काम कर रहे हैं और हम लोगों ने एक नया आयाम दिया है Bihar को और इसमें हमने Bihar के लोगों को चुना है कि जो इंजीनियर्स बाहर ना जाए वो अपने घर में काम करें और उन्हें जितनी सैलरी बैंगलोर और हैदराबाद शहरों में मिलती है सेम सैलरी Bihar में मिले। और हमारे यहाँ लोग खुशी से आ रहे हैं और कुछ लोग तो अभी बैंगलोर से रिजाइन देके या अन्य राज्य के लोग भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं।
एक बात, एक बात यहाँ पे ये होती कि Bihar में आईटी सेक्टर डेवलप नहीं हुआ। चिराग पासवान Bihar के एक लीडर हैं, वो कहते हैं कि बैंगलोर में क्यों गए, मगर बैंगलोर के लोग अगर Bihar आ रहे हैं, आप आईटी के क्षेत्र में मुजफ्फरपुर जैसे जगह में अगर काम कर रहे हैं तो कितना लगता है संभावना है जो इस क्षेत्र में सरकार का अगर और सहयोग हो या खुद इन्वेस्टर जो इस तरह के आ रहे हैं अगर आए तो कितना ये आगे बढ़ सकता है?
सौ प्रतिशत संभावना है, इसमें कहने की बात नहीं है, क्योंकि देखिए अभी जो हमारे एडिशनल सेक्रेटरी हैं संदीप पौंड्रिक सर, वो तो ऐसे भी अगर कोई कंपनी उन्हें एक बार फोन कर दे कि सर हमें ये दिक्कत है तो वो आराम से सुनते हैं।
कमी, कमियों को कुछ गिनाएंगे जो कमियां हैं जो सेक्टर में आने वाले लोगों को दिख रही होगी?
कमियां तो हर जगह होती है, लेकिन अभी तो हम लोग इस पे काम कर रहे हैं और हमने बहुत कमियों को दूर किया है। सबसे पहली कमी तो ये थी कि हमारे यहाँ नौकरी नहीं था। एक आयाम हमने तैयार किया, शेरपुर गांव ग्राम पंचायत है मुजफ्फरपुर में, मुसहरी ब्लॉक में, वहां पे हमारी कंपनी है। तो अब ग्राम पंचायत एरिया में एक सेमीकंडक्टर कंपनी है, राज्य के विभिन्न क्षेत्रों से लोग आ रहे हैं, देश के अलग-अलग राज्यों से लोग आ रहे हैं।
यानी जो आई, आईबीएम, माइक्रोसॉफ्ट जैसी जो चिप बनाने वाले कंपनी, उन चीजों को मुजफ्फरपुर में करने की सोच आपने लाया तो कुछ लगा चिंता हुई कि लोग जुड़ेंगे नहीं जुड़ पाएंगे?
चिंता तो हुआ था, चिंता हुई, मतलब बेशक होगी, लेकिन जैसे हम, मैं और मेरा भाई दो आदमी थे हम लोग, और कुछ हमने तमिलनाडु के लड़कों को, मतलब जो हमारे साथ काम करते थे, उन्हें मैंने अपना प्रोग्राम बताया कि भाई मैं Bihar में कर रहा हूँ, तो Bihar के तो वो लोग साथ आने के लिए तैयार हो गए।
मतलब एक छवि बदली हुई है Bihar की, जो लॉ एंड ऑर्डर को लेकर हो या जो कुछ ऐसी समस्याएं जो लोगों को झेलना पड़ता था यहाँ पर।
Bihar की छवि तो बदल चुकी है और मतलब एक होता है ना कि हर चीज का एक पॉइंट होता है, थ्रेशोल्ड पॉइंट, कि हम अब कितने दिनों तक, अब Bihar को डेवलपमेंट के अलावा और कुछ चाहिए ही नहीं। और ये अगर कोई कुछ बोलता है नहीं, सरकार मदद के लिए खड़ी है, नीतीश कुमार हो या तेजस्वी यादव हो या हमारे जो भी नेता मंत्रीगण या।
बिल्कुल गौतम, लेकिन एक यहाँ पे बड़ा सवाल है कि लगातार Bihar में कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठते रहे हैं और दूसरा कि पूर्व की जो बीजेपी और जेडीयू की सरकार Bihar में रही, उस दौरान सुशील कुमार मोदी जब उप मुख्यमंत्री हुआ करते थे, वो कहते थे कि Bihar में जमीन नहीं है, तो ऐसे में कितना महत्वपूर्ण हो जाता है सरकार को इन जो उद्योगपति है उनके लिए जमीन मुहैया करवाना।
और एक सवाल आपसे रहेगा, राज्य सरकार की तरफ से जो निवेशकों को मदद करनी चाहिए, जमीन एक बहुत बड़ा मुद्दा होता है जो दूसरे राज्य से आके अपना इन्वेस्ट यहाँ पे करें, उन्हें इस इस पॉलिसी को लेकर आप लोगों की क्या कुछ सोच है?
अभी तो सरकार बहुत ज़्यादा मदद कर रही है और बहुत सारी पॉलिसीज़ आई हैं हर सेक्टर में, टेक्सटाइल में, लेदर में, इवन IT के लिए उन्होंने अलग से पॉलिसी बनाई है और बहुत सब्सिडाइज रेट पे वो ज़मीन अवेल करा रहे हैं और उसके साथ बहुत सारी सुविधा भी दे रहे हैं, जैसे इलेक्ट्रिसिटी हो, ट्रांसपोर्टेशन हो और जो भी आपका सिक्योर।
चलिए बिल्कुल गौतम, अब देखना होगा कि सरकार तो दो, दो दिवसीय investorsummit का आयोजन कर दिया, तमाम निवेश भी किया जा रहा है, लेकिन देखना होगा कि सरकार अब इस स्तर पर क्या कुछ काम करती है, कैसे जमीन मुहैया करवाती है, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर क्या कुछ कदम उठाती है। तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया आपका गौतम।